अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Nikah. ज़िंदगी में बार बार अच्छे मौके नहीं आते। युसरा की ज़िंदगी में भी अच्छा मौका आया था जब वो फरहाद के जंगल से निकल गई थी और घर पहुंच गई थी, लेकिन आज फिर से वो फरहाद के पास आ चुकी है। अपनी इस नदानी की इसे कितनी बड़ी सज़ा मिलने वाली है और फरहाद इसके साथ क्या करने वाला है, वीडियो को मुकम्मल देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। रायना जो कि फ़ारूक से बदला लेना चाहती थी क्योंकि फ़ारूक ने उससे शादी नहीं की, ऐसे में वो युसरा को यूज़ करती है क्योंकि फ़ारूक को बेटी की तरफ से जो दुख मिलेगा उसका अजाला वो कभी नहीं कर पाएगा। ऐसे में वो बेटी को फरहाद के पास छोड़ देती है और ख़ुद नीचे होटल की लॉबी में बैठ जाती है। युसरा फरहाद के साथ उसके कमरे में एक ही बेड पर बैठी है और बहुत ही करीब होकर तस्वीरें बनाते हैं दोनों, कभी एक दूसरे की तरफ देखकर हंसते हुए, कभी एक दूसरे के कंधे पर हाथ रखकर, तो कभी सर को कंधे पर रखते हुए। ऐसे में इनका फ़ोटोशूट तो ऐसा लग रहा है कि जैसा कोई कपल हो शादीशुदा। अब यहाँ पर युसरा को ये नहीं पता कि यही तस्वीरें इसको कितनी महंगी पड़ेंगी। युसरा काफ़ी देर घर से बाहर है। ऐसे में फ़ारूक साहब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। बेटी के नंबर पर कॉल की, नंबर ही बंद जा रहा था। ऐसे में रायना को कॉल करके कहने लगे युसरा से बात करवा दो, तो रायना कह देती है वो अपनी फ्रेंड्स में बैठी है, कोई मैसेज है तो मुझे बता दो, अच्छा नहीं लगता कि मैं फ्रेंड्स में जाकर कहूँ कि तुम्हारे बाबा की कॉल है। अब तो फ़ारूक को गुस्सा आ गया, ना तो तुम उसकी माँ हो ना ही बाप, इसलिए तुम नहीं जानती कि बेटी क्या होती है। तुम जाओ और मेरी उससे बात करवाओ, मैं उससे बात करना चाहता हूँ। ऐसे में रायना भी डर जाती है। अब फरहाद के कमरे में जाती है और फरहाद से कहने लगी सिर्फ दो मिनट इसके बाप से बात करने दो, तुम्हारा काम भी हो जाएगा और मेरा भी। दूसरी तरफ वो युसरा के पास जाकर और ज़्यादा अच्छा बनने की कोशिश करती है। कहने लगी फरहाद के इरादे मुझे ठीक नहीं लग रहे थे, उसकी नीयत ठीक नहीं थी, इसलिए उसके चंगुल से मैंने तुम्हें आज़ाद करवा दिया। यहाँ पर उसने युसरा पर एहसान तो कर दिया। युसरा बहुत ज़्यादा रोती है, रायना की बहुत शुक्रगुजार है कि आखिरकार तुमने मुझे उससे बचा लिया, पता नहीं वो मेरे साथ क्या करता। लेकिन रायना ने बहुत ही चालाकी से वो तस्वीरें सेव करवा ली। अब वही तस्वीरें लेकर वो युसरा को ब्लैकमेल करने वाला है फरहाद, और उसकी तस्वीरें भी वायरल हो जाएंगी। जब फ़ारूक साहब को पता चलेगा वो कहीं के नहीं रहेंगे। ऐसे में युसरा बहुत बुरी तरह से बदनाम हो जाएगी, जलील हो जाएगी कि किसी को मुंह दिखाने के काबिल ही नहीं रहेगी।